ये अव्यक्त इशारे समय की समेप्ता परमान अव्यक्त फरिष्टा बनो फरिष्टा स्वरूप अर्थात लाइठ का आकार जिसमें कोई व्याधी नहीं, कोई पुराने संसकार स्वभाव का अंश नहीं, कोई दे का रिष्टा नहीं, कोई मन की चंचलता नहीं, कोई बुद्धी के भटकने की आदत नहीं ऐसा फरिष्टा स्वरूप पृताश मैं काया का अनभव करो, तो दे के स्वार्थी संबंध सुक शांती का चैन चिन्ने वाले विनाशी संबंधी मोहो की रस्यों में बांधने वाले ऐसे अनेक संबंध स्वता टूट जाएंगे, एक सुकदाई संबंध में ही सदा ओम शांती